प्रदान मंत्री के डिजिटल इंडिया के सपने को हैकरों ने लगाया ग्रहन मद्ध प्रिदेश के खरगोन शहर के बाइक शोरूम संचालक के नाम हैकरों ने फरजी मोबाइल सिम लेकर दो बैंक खातों से ओनलाइन इंक्यानवे लाग रुपे की ठगी कर ली हैकरों ने बैंक से ओनलाइन राशी महाराश्ट और आंदर प्रिदेश के बैंकों में ट्रैंजक्शन की है संचालक को जब पता चला तो उसने अपने मोबाइल बंध होने की जानकारी जुटाई तो बैंक से राशी का ओनलाइन में से जाने पर तदकाल बैंक से संपर कर अपने खातों को सीज कराया साथ ही उसकी शिकायत S.P. को भी की है खरगोन सेर के डायवासन रोड़ पर संचालित हो रहे बाइक शोरूम प्रलाद अभिकरन के संचालक गजानन्द गोयल ने बताया कि मोबाइल हैकरों ने दूसरी सिम इशू कराने के बाद करीब इंक्यानल में लाग रुपे महराष्ट और आंध्र प्रिदेस के खातों में ट्रांसफर करा लिए है गोयल ने बताया कि आपकी फर्म प्रिलाद अभिकरन के नाम से बोपाल में इसी नंबर की सिम किसी व्यक्ति ने इशू कराई है गोयल ने बताया जब दूसरी सिम के जरी हैकरों ने एक दिन में उनके खाते से 50 लाग की राशी पांच बार अलग-अलग आख़ों से निकाली है ये राशी आंदिप्रेजस के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया शाका नींदा वली की खाते में इसी तरह दूसरी बैंक को बड़ोदा का खाता संचालित करते हैं उसमें भी इसी तरह उनके खाते में चार बार 10-10 लाग रुपे की राशी निकाली गई है पुलिस ने गोयल के आवेदन पर बैंक से जानकारी लेने के बाद हैकरो तक पहुँचने का आश्वासन दिया है गोयल के मुताविक हैकरो ने इंक 90 लाग रुपे में से 30 लाग रुपे की राशी निकाल ली है फिरी को बंद करातर उनकी नाम की उसी नमबर के रोट कराए घी और फिरुपे इंक रुपे लाग रुपे की एक रिखन सामया रहा है कि अब भी उनका लाग भूप उनके अगवा जागी है छिए एंग की जो कैसा उसे अव्याद में लागी था जाए कि लिए ऊख्वादी जाए जाए और वस्तितिष इस प्रकार के लिए उसकादार पर वैधनिक टाल बेखिए सर यह सेम क्या बोपाल सेशु हो गई है कि अविदक का ऐसा ग्यान है कि इसे बोपाल सेशु होगी चुकि आविदन अभी ग्राप्त हुआ है तो इस सम्मन्द में जांच की जाएगी तो सिम की नाधरों पर इशु की गई है उसके लिए क्या प्रपत्र यूज किया रहे हैं तो जाच को सेँ